नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। लोकसभा चुनाव को देखते हुए दोनों दल यानी कि इंडिया गठबंधन और एनडीए गठबंधन दोनों Bihar में पुरजोर तैयारियों में जुट गए हैं। और ऐसे में बात कर ले महागठबंधन की, तो जहां पर Congress और Left दोनों दल शामिल है जिस महागठबंधन में, वहां उस महागठबंधन में अब ये कहा जा रहा है कि लालू प्रसाद यादव जो है वो अपनी पार्टी पर ही भरोसा जता रहे हैं, ना Congress पर ना Left पार्टी पर। अब वो राजद पर ज्यादा भरोसा कर रहे हैं। आइए आपको इसका जो है पूरा समीकरण समझाते हैं। इंडिया गठबंधन की राजनीति का नेतृत्व कर रहे लालू प्रसाद यादव ने पहले चरण में होने वाले 4 लोकसभा क्षेत्र चुनाव से ही रणनीतिक बदलाव कर एनडीए के रणनीतिकारों को चौंका दिया है। इस रणनीति के तहत आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद ने चारों लोकसभा क्षेत्रों में आरजेडी के उम्मीदवारों को उतारकर एनडीए को नए अंदाज में चुनौती दी है। पहले चरण में जिन लोकसभा सीटों पर चुनाव होने हैं उन सबों पर एनडीए का कब्जा है। इसमें जमुई और नवादा लोजपा के पास, तो औरंगाबाद बीजेपी, वहीं गया जनता दल यूनाइटेड के पास रहा। बता दें इस बार आरजेडी सुप्रीमो ने पैतरा बदलकर जंग की शुरुआत की है। यहां से आरजेडी खुद को स्वयं लड़ने का मन बनाया है। पिछले चुनाव में आरजेडी सुप्रीमो जो है लालू प्रसाद यादव ने उस उम्मीदवार को उतारा जिन्होंने 2 बार गया की सीट पर परचम लहराया है। जी हां, इस बार आरजेडी ने पूर्व कृषि मंत्री कुमार सर्वजीत को लोकसभा की चुनावी जंग में उतारा है। इनके पिता जो है राजेश मांझी गया की सीट लालू प्रसाद यादव की झोली में डाल चुके हैं। बता दें कि इनका मुकाबला हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के संस्थापक और अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी से होना है। वहीं जीतन राम मांझी कई बार गया लोकसभा से चुनाव लड़े हैं और पर जीत नहीं मिली, वो अलग बात। बता दें कि औरंगाबाद सीट पर Congress की दावेदारी थी। वहीं गठबंधन की राजनीति में औरंगाबाद लोकसभा सीट Congress के हिस्से में आती रही है। ये दीगर की औरंगाबाद से पिछले 3 बार से बीजेपी के सुशील कुमार का परचम लहरा रहा है। इसलिए एक रणनीति के तहत इस बार Congress को विराम देकर स्वयं आरजेडी ने अपने उम्मीदवार उतारे हैं। वो भी मिली चित्तौड़गढ़ में कुशवाहा जाति आने वाले पूर्व विधायक अभय कुशवाहा को आजमाया है। अब ये प्रयोग कितना सफल होगा या नहीं, ये तो चुनाव परिणाम आने के बाद पता चलेगा। वहीं नवादा लोकसभा से आरजेडी चुनाव लड़ता रहा है। 2009 और 2014 में बीजेपी के जो क्रमशः है वो भोला बाबू और गिरिराज सिंह जीत हासिल करते रहे। वहीं 2019 में नवादा सीट एनडीए में जो है लोजपा को मिली थी। तब लोजपा के चंदन सिंह ने विभा देवी को हराया था। वहीं आरजेडी सुप्रीमो नवादा से अक्सर यादव उम्मीदवार उतारा करते थे, मगर इस बार प्रयोग के धरातल पर नवादा से कुशवाहा जाति के उम्मीदवार श्रवण कुशवाहा को उम्मीदवार बनाया है।
रणनीति ये है कि कुशवाहा के साथ MY यानी कि मुस्लिम यादव वोट हासिल कर लिया तो जीत की उम्मीद बढ़ सकती है। ये दीगर की नवादा में Lalu Yadav का प्रतिनिधित्व करने वाले राजबल्लभ यादव का विरोध सामने आ गया है। वहीं आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने जमुई में भी प्रयोग किया। पिछले चुनाव में जमुई से रालोसपा के भूदेव चौधरी चुनाव लड़े थे, तब जमुई से चिराग पासवान ने जीत दर्ज की। जमुई से इस बार आरजेडी ने फिर अपने उम्मीदवार पर भरोसा किया और इस बार ये जिम्मेवारी अर्चना रविदास को दी है। हालांकि जमुई लोकसभा सीट जो है 2009 से अस्तित्व में आया, तब से जमुई लोकसभा पर एनडीए का ही कब्जा रहा और वहीं 2014 के चुनाव में आरजेडी के सुधांशु भास्कर रनर जरूर रहे। पहली बार चुनाव लड़ रहे चिराग पासवान ने 2014 की लोकसभा चुनाव में परास्त किया था। तो देखिए, लालू प्रसाद यादव लोकसभा चुनाव को देखते हुए कई ऐसे कदम उठा रहे हैं जिससे न सिर्फ एनडीए की मुश्किल बढ़ रही है बल्कि उनके सहयोगी दल जो है वो खुद उनसे नाराज चल रहे हैं। हालांकि तमाम जो सहयोगी दल है वो बैकफुट पर नजर आ रहे हैं, लेकिन जो आप बातचीत करेंगे और उनके बयानों में भी आपको साफ दिख जाएगा कि वो कहीं ना कहीं लालू प्रसाद यादव से नाराज चल रहे हैं। लेकिन फिर भी लालू प्रसाद यादव जो है वो अपनी पार्टी पर भरोसा जता रही है, राजद पर भरोसा जता रही है और Congress और लेफ्ट पार्टी पर भरोसा ना जताकर वो राजद के भरोसे जो है एक तरफ से कह ले कि राजद के भरोसे लोकसभा चुनाव लड़ने वाली है। आपके इस वीडियो पर क्या राय है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसे ही तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहें News4Nation।